हेलो फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पर छत्तीसगढ़ फॉरेस्ट सर्विस एग्ज़ाम 2020 की जो नोटिफिकेशन आई है उसके अंतर्गत आज हम लोग साइंस के क्वेश्चन यहाँ पर देखने वाले हैं। क्वेश्चन को हमने एमसीक्यू के फॉर्म में लिया है और आज का देखिए यह तीसरा वीडियो है, मतलब इसके पहले हम लोगों ने दो वीडियो कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए आज का हम लोग का लेक्चर जो है वो हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। ये है छत्तीसगढ़ पीएसटी forest ranger की जो है उसकी ऐप है। इसमें क्या होता है, डेली करंट अफेयर अपडेट होते हैं। इसके अदर्स जो भी सब्जेक्ट हैं उसके नोट्स आप लोग को यहाँ पर देखने मिल जाएंगे। प्रीवियस ईयर में जो भी इसके एग्ज़ाम हुए हैं उसके क्वेश्चन पेपर भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो इस ऐप को आप लोग गूगल प्ले से डाउनलोड कर लीजिएगा। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूँगी, तो वहाँ से आप लोग रेफ़र भी कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, अतिसार का कारण बताइए। ये है ऑप्शन, आपको बताना है अतिसार का कारण। आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी, यानी कि जो संक्रमण होते हैं और जो विषाक्त भोजन होते हैं और अपच, ये तीनों ही जो कारण है वह अतिसार का कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसके द्वारा जापानी इंसेफेलाइटिस फैलता है? फर्स्ट ऑप्शन है मच्छर से, सेकेंड ऑप्शन है कुत्ते के काटने से, थर्ड ऑप्शन है प्रदूषित जल से, नेक्स्ट है या फिर वायु से। आंसर हो जाएगा इसका मच्छर से। फर्स्ट ऑप्शन है मच्छर से। जो जापानी इंसेफेलाइटिस होता है वह मच्छर के काटने से फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव में पोषण के प्रमुख चरणों का क्रम क्या है? यानी कि मानव में जो भोजन हम लोग खाते हैं उनका पचने का जो क्रम रहता है वो कौन सा क्रम है, आपको बताना है। ओके, आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पहला जो स्टेट हो स्टेज होता है वह है इंजेशन, दूसरा स्टेज है पाचन, तीसरा है अवशोषण, चौथा है एसिमिलेशन और पांचवा है एजिस्टियन। यानी कि टोटल पांच चरणों में जो पाचन की क्रिया है वह पूरी होती है।
अब पहला है इंजेशन। इंजेशन मतलब क्या होता है? अंतःग्रहण, यानी कि मुख से भोजन ग्रहण करने की जो प्रक्रिया होती है उसे हम लोग अंतःग्रहण कहते हैं। ठीक, दूसरा है पाचन। यह क्रिया जो है मुख से ही प्रारंभ हो जाती है। दांतों द्वारा भोजन को चबाया जाता है और यह भोजन को जो है चीरने और फाड़ने का काम जो है इसके अंतर्गत होता है। ठीक है, तीसरा है अवशोषण। यहाँ पर अवशोषण क्या होता है? जैसे ही हम लोग भोजन को अंदर लेते हैं वो हम लोग की अवशोषण में आती है, यानी कि छोटी आंत में भोजन का अवशोषण होता है। अब है एसिमिलेशन। एसिमिलेशन मतलब होता है स्वांगीकरण। ठीक, इसका क्या मतलब होता है? पचे हुए भोजन या अवशोषित भोजन को शरीर द्वारा उपयोग में लाया जाना स्वांगीकरण कहलाता है। एजिस्टेशन मतलब ये लास्ट स्टेज होता है जिसमें भोजन का संपूर्ण पाचन जो है कंप्लीट हो चुका होता है। ठीक, ये था स्टेजेस के। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, विश्वव्यापी तापक्रम वृद्धि में प्रमुख योग्यता कौन है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड। देखिए, वातावरण में जैसे जैसे कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा है वह बढ़ती जाती है तो टेम्परेचर भी जो है वह बढ़ती जाती है। तो ये जो सी ओ टू है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, वो तापमान वृद्धि में जो है सहायक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से तारे एक सबसे बड़ा विस्फोट है जो अंतरिक्ष में होता है। आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सुपरनोवा। सुपरनोवा जो है तारों का एक सबसे बड़ा विस्फोटक है जो कि अंतरिक्ष में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ, क्यूबिक जिरकोनिया का साधारण नाम क्या है? यानी कि किस चीज़ को और क्यूबिक जिरकोनिया के नाम से जाना जाता है? आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अमेरिकन डायमंड। जो अमेरिकन डायमंड है उसे क्यूबिक जिरकोनिया के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ल्यूमेन एकक है, यानी कि जो ल्यूमेन है किसकी इकाई है आपको बताना है। आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ज्योति फ्लक्स का। ज्योति फ्लक्स का यूनिट क्या है? ज्योति फ्लक्स की इकाई जो है वह है ल्यूमेन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरोमीटर किसके मापन में प्रयोग किया जाता है?
आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उच्च ताप। देखिए, जहाँ पर बहुत अधिक उच्च तापमान रहता है वहाँ उस तापमान को मापने के लिए पायरोमीटर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? जो क्यूरी है वह किस चीज़ की इकाई है, इनमें से आपको बताना है। आंसर है रेडियो एक्टिव धर्मिता। रेडियो एक्टिव धर्मिता की यूनिट जो है वह है क्यूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष में आकाश कैसा दिखाई देता है? आंसर है काला। देखिए, जो अंतरिक्ष यात्री रहता है जब वह अंतरिक्ष में जाता है तो उसे आकाश जो है वह काले रंग का दिखाई पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में सीधे खड़े नहीं रह सकते, उसका कारण क्या है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वहाँ पर गुरुत्व नहीं होता है। गुरुत्वाकर्षण बल नहीं होने के कारण अंतरिक्ष यात्री जो है वह अंतरिक्ष में सीधे तरीके से खड़े नहीं रह सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकांश भूपर्पटी किस शैल की बनी होती है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आग्नेय। अधिकांश जो भूपर्पटी होती हैं वह आग्नेय शैल से बनी हुई होती हैं। देखिए, चट्टान जो है वह तीन तरीके की होती हैं। एक तो होता है आग्नेय होता है, दूसरा अवसादी और तीसरा कायांतरित। जो तो भूपर्पटी है वह जो है किस शैल से बनी होती है, तो वो आग्नेय शैल से बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में जाने वाले विश्व के प्रथम व्यक्ति कौन थे? आंसर है यूरी गैगरिन। अंतरिक्ष में पहुंचने वाले विश्व के प्रथम व्यक्ति जो थे वे थे यूरी गैगरिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमीटर का प्रतिरोध शंट के प्रतिरोध की अपेक्षा कैसी होती है? आंसर है कम होती है। देखिए, जो एमीटर में रेजिस्टेंस लगी रहती है उसकी रेजिस्टेंस की जो मात्रा होती है वह शंट के जो रेजिस्टेंस होती है उससे कम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रंगीन गंध रहित गैस जो आग बुझाने वाली हवा से भरी है उसमें कौन सी गैस रहती है, आपको बताना है।
आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस। एक रंगहीन गंध रहित गैस जो आग बुझाने वाली हवा में भरी रहती है वह है carbon dioxide gas. Next question है, एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच कार्यकारी आकर्षण बल को क्या कहा जाता है? आंसर है ससंजक बल। जो एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच आकर्षण बल लगता है उसे ससंजक बल कहते हैं। और देखिए यहाँ पर जो लिखा है आसंजक बल, तो दो भिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच में जो आकर्षण बल होता है उसके लिए हम लोग आसंजक बल का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एग मार्क क्या है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि खाद्य वस्तुओं के लिए गुणवत्ता आश्वासन मुहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत कहाँ पर मिलती है? यानी कि कौन से स्फीयर में ओजोन परत विद्यमान है, आपको बताना है। आंसर है स्ट्रेटोस्फीयर यानी कि समताप मंडल। समताप मंडल में ओजोन परत जो है वह स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन छिद्र किसकी अधिकता के परिणाम से है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि सी एफ सी के प्रयोग से, जिसका फुल फॉर्म होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। क्लोरोफ्लोरोकार्बन की अधिकता के कारण ही जो ओजोन है उसमें छिद्र जो है वह बढ़ती जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ग्रह को शाम का तारा जिसे कि इवनिंग स्टार भी कहा जाता है? आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि शुक्र। शुक्र ग्रह को शाम का तारा या फिर इवनिंग स्टार कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस द्रव का घनत्व सबसे कम होता है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि पेट्रोल। जो पेट्रोल है उसका घनत्व जो है बहुत कम रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी सैट सेवनटीन क्या है? आंसर है ऑप्शन नंबर ए यानी कि यह जो है एक संचार उपग्रह है। जियो सैटेलाइट एक संचार उपग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि विरंजक चूर्ण जिसे कि ब्लीचिंग पाउडर कहा जाता है को हवा में खुला छोड़ दिया जाए तो क्या होगा?
आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वह पीले रंग का हो जाएगा। यदि आप विरंजक चूर्ण को हवा में खुली तरीके से जोड़ जोड़ देंगे तो वह जो है पीले रंग का हो जाता है। तो दोस्तों ये थे हम लोग के आज कुछ साइंस के क्वेश्चन। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा, चैनल को फॉलो कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे जब भी कोई नई वीडियो आएगी तो आपको अपने मोबाइल पर नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए। और प्रीवियस वीडियो जो हमने जो भी टॉपिक पर बनाए हैं उसके पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। Thank you.